अगर आप भी रोज़ाना वो प्लेन चावल खाकर बोर हो चुके हैं ना तो इस रेसिपी को एक बार ट्राई कर लेना। यकीन जानिए इतने ज़्यादा टेस्टी बनते हैं ये वाले चावल कि आप ना अपना हाथ रोक नहीं पाओगे, पेट भर जाएगा आपका, लेकिन मन नहीं भरने वाला। तो यहाँ पर मैंने एक कप बासमती राइस को सोक करके रखा है, वन फोर्थ कप चना दाल को गुनगुने पानी में 10 से 15 मिनट के लिए भिगो दिया है। चलिए ये काम तो हो गया, अब कर लेते हैं थोड़ी सी चॉपिंग। बहुत कम मेहनत लगती है, ऐसा नहीं है बहुत ज़्यादा एफर्ट करना पड़े आपको खाने के लिए। तो आज गर्मी बहुत ज़्यादा है तो मैंने सोचा ना मैं रोटी बनाऊंगी ना सब्जी, सिर्फ चावल बनाऊंगी। तो यहाँ पर मैंने प्याज को स्लाइसेस में कट कर लिया, एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया था उसे भी ऐसे रफली कट कर लेंगे। और इसको स्पाइसी और चटपटा बनाने के लिए ना मैंने ग्रीन चिलीज़ लिए हैं, उनको भी आपने क्या करना है, बीच में से चीरा लगाना है और फिर दो टुकड़ों में कट कर लेना है। तो झटपट बनकर तैयार हो जाता है और पूरे परिवार को इतना पसंद आएगा कि सोचेंगे कि रोज़ाना यही वाले pulao बनवाएं। तो इस तरीके से हरी मिर्चों को भी मैंने काट लिया है, सारी तैयारी हो चुकी है। चलिए फटाफट से चलते हैं कुकिंग की तरफ। तो यहाँ पर आप कोई भी बर्तन लेना, तो मैंने यहाँ पर ना पैन के अंदर थोड़ा सा ऑयल ऐड किया है और जो प्याज हमने स्लाइसेस में कट किया था ना, आधा प्याज यहाँ पर ऐड कर देंगे और आधा भी हमने बचा लिया है। तो ये देखिए इस तरीके से जब इसका कलर लाइट गोल्डन हो जाए तो आपने इसको निकाल लेना है, ज़्यादा डार्क नहीं करना वरना प्याज ना कड़वी हो जाती है। बचे हुए ऑयल में आधा छोटी चम्मच जीरा डालेंगे, उसको क्रैकल होने देंगे। और यहाँ पर ना मैंने कुछ खड़े गरम मसाले लिए हैं, जैसे कि तेज़पत्ता, काली बड़ी इलायची, दो लौंग, साबुत लाल मिर्च और काली मिर्ची, हरी इलायची, ये सारे खड़े गरम मसाले डालकर ना आपने अच्छे से सौटे कर लेना है। फिर बचा हुआ थोड़ा सा प्याज यहाँ पर ऐड कर दिया है और जैसे प्याज का कलर चेंज हो जाएगा अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देना और उसको भी अच्छे से भून लेना। फिर हमने जो स्लाइसेस में टमाटर और ग्रीन चिलीज़ काट के रखे थे ना, वो भी आप यहाँ पर ऐड कर लेना और उसको भी सौटे कर लेना। तो आज दोपहर के खाने में आपने क्या बनाया था कमेंट बॉक्स में आपने मुझे ज़रूर बताना है, ठीक है। और उसके बाद ना फिर यहाँ पर नमक और पिसा हुआ धनिया ऐड कर देंगे, यानी कि धनिया पाउडर ऐड कर देंगे और उसको भी अच्छे से सौटे कर लेंगे। फिर chana dal ऐड कर देंगे और आपने इसको एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भूनना है। जब आप बहुत प्यारे प्यारे कमेंट करते हो ना, आप यकीन जानिए मेरा दिल खुश होता है आपके कमेंट पढ़ने में। और फिर यहाँ पर राइस ऐड कर देंगे और राइस को भी ना हल्के हाथों से एक मिनट के लिए आपने ऐसे ही सौटे करना है, ज़्यादा तेज़ तेज़ नहीं चलाना वरना चावल टूट जाएंगे, चावल बिल्कुल भी खिले खिले नहीं बनेंगे। फिर यहाँ पर पानी ऐड कर देना है। तो यहाँ पर ना मैंने एक कप राइस लिए थे, मतलब इस कटोरी से नाप कर चावल लिए थे, तो दो कटोरी पानी ऐड कर दिया है और थोड़ा सा पानी और ऐड किया था क्योंकि chana dal भी है इसके अंदर। और फिर कुछ नींबू की ड्रॉप्स ऐड कर दिए और इस स्टेज पर ना आप पानी में नमक चेक कर सकते हैं, कम है या ज़्यादा है, अभी ऐड हो जाएगा। फिर आपने हाई फ्लेम पर एक बॉईल लगाना है और लो फ्लेम पर आपने इसको छोड़ देना है पकने के लिए जब तक कि पानी ड्राई ना हो जाए। फिर मैंने देखा फ्रिज में थोड़ा सा पनीर पड़ा हुआ है तो मैंने सोचा इसको भी यूज़ कर लिया जाए। तो मैंने पनीर को ना कट कर लिया इस तरीके से छोटे छोटे पीसेस में।
अब इसको हम क्या करेंगे, शैलो फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ आप लाइक किया करें, अपने फीडबैक मेरे साथ शेयर किया करें। मुझे बेहद खुशी होती है आपके कमेंट पढ़ने में। तो यहाँ पर पैन में मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला था, बिल्कुल थोड़ा सा आपने ऑयल डालना है, फिर थोड़ा सा स्प्रिंकल करना है नमक, मिर्ची और थोड़ी सी हल्दी भी स्प्रिंकल कर देना। इससे ना पनीर का कलर बहुत ही प्यारा सा आ जाएगा। तो जैसे जब हम पनीर को शैलो फ्राई करते हैं ना तो पनीर थोड़ा सा पानी रिलीज़ करता है, फिर आपने उसको हाई फ्लेम पर अच्छे से पकाना है जब तक कि ग्रिल मार्क ना आए। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने पनीर को चावल के साथ क्यों नहीं ऐड किया, तो अगर हम पनीर को ओवर कुक करते हैं तो वो रबड़ की तरह हो जाता है, थोड़ा सा चुई चुई सा, तो इसलिए मैंने इसको अलग से शैलो फ्राई किया है। देखिए कम्प्लीटली पानी जो है ना वो ड्राई हो चुका है और देख सकते हैं pulao कितना खिला खिला बना है। तो अब पनीर ऐड कर देंगे और फिर जो हमने प्याज गोल्डन फ्राई करके रखा था ना वो ऐड कर देंगे और फ्रेश हरा धनिया। आप बनाने के बाद ना वेट नहीं कर पाओगे खाने के लिए, इतनी मतलब जल्दी लगेगी आपको, इतना ज़्यादा टेस्टी बनता है ये। अगर आपके घर में गेस्ट भी आते हैं ना तो आप सिंपल से ये टेस्टी से pulao उन्हें बनाकर खिलाइए, बहुत खुश हो जाएंगे। ये देखिए मैं प्लेट में निकाल कर इसको सर्व कर लेते हैं और फटाफट से आपने मुझे बताना है वीडियो कैसी लगी है। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देना और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। और इसके हर बाइट में ना एक अलग स्वाद है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching this video.